इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप अपने computer icon और इसमें जितनी भी drives होती हैं आपकी उन सब को कैसे hide करते हैं चलें शुरू करते हैं सबसे पहले आप search option में जाएं और यहां पर लिखें gpedit.msc यह मैं वीडियो की description में दे रहा हूं वहां से आप copy कर सकते हैं इसको इंटर करें आप अपकास यह window open हो जाएगी यहां से आप user configuration के नीचे administrative template इस पर क्लिक कीजिए इसके बाद आप desktop पर क्लिक कीजिए desktop पर क्लिक करने के बाद आप remove computer icon on the desktop इस पर डबर क्लिक कीजिए आपको बस यह window आ जाएगी यहां आप simply से enable करेंगे और इसे apply करेंगे और ok कर देंगे यहां से यह window close कर दें और refresh करें इसके बाद आप अपना system restart करेंगे अगर आप आपना my computer इस वक्त open करते हैं तो आपके पास completely hard drive show नहीं होगी लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं left side पे c drive, d drive और e drive show हो रही है अगर यहां पर क्लिक करोगे तो यह open हो जाएगी लेकिन अगर आप restart करते हो आपने system को यह apply करने के बाद उसके बाद यह computer का icon भी show नहीं shortcut keys के थूरू अपनी hard drive में जा सकते हैं for example in this case अगर मैं अभी जाना चाहूं तो मैं windows plus key का परदवाओं और यह open हो जाएगा by computer लेकिन hard drives में जा सकता हूं window plus c और यहां से c d और e किसी में भी मैं जा सकता हूं लेकिन restart करने के बाद आपकी यह settings apply हो जाएगी completely ability चलें restart करते हैं और बाद में देखते हैं यहां से आप restart करें restart देखें restart करने के बाद आपको computer का icon भी नजर नहीं आएगा वो भी गायब हो चुका है और अगर आप shortcut की के थूरू अपने computer में जाते हो windows की plus e तो भी आपको आपकी drives की नजर नहीं आएगी यानिके completely आपकी hard drive हाइड हो चुकी है अगर आप इसको दुबारा अन हाइड करना जाते हो तो आपको सेम प्रासेस करना पड़ेगा स्टार्ट और यहां पर आप दिखेंगे gpedit.msc पर इंटर करें इंटर करने के बाद आपके पास एक window open होगी यहां से आप यहां से आप desktop, desktop में जाने के बाद आप जिसको enable किया था remove computer icon on the desktop इसको disable कर देंगे इस पर double click करें, double click करने के बाद यहां से आप इसको disable करें और apply करें और ok कर दें यह भी आपकी settings apply नहीं हुई, आपको settings apply करने के लिए system restart करना पड़ेगा दुबारा लेकिन आप देख सकते हैं कि आपकी drives show हो चुकी है, लेकिन desktop पे जो आईकोन है वो show नहीं हुआ, यह show करने के लिए आपको simply restart करना होगा उस computer को, computer को restart करने के बाद जो settings आपने अभी भी apply की हैं, वो completely apply हो जाएंगी, उसके बाद आप अपना computer का icon यहां पे देख सकते हो, इसके लावा hearts आपकी show होई गी है, चलें दुबारा restart करते हैं, restart, आप देख सकते हैं कि restart करने के बाद यह हमारा computer का icon दुबारा से आगया है, और इसमें drives जो हैं, वो भी available हैं, यहां से आप click करके इसको open कर सकते हो, use कर सकते हो, मुझे अमीद है कि आपको यह वीडियो पसंदे ही होगी प्लीज मेरे चैनल को subscribe करना मत बूलिएगा, और अगर कि मेरे लिए suggestion है, तो उसे लाजमी लाजमी नीचे comment box में post करें, thank you so much for watching, मिलते हैं next video में, अलाफेज झाल झाल